हे गाइस, आप सभी का एक बार फिर से बहुत बहुत स्वागत है BTEUP digital education में। और आज का ये वीडियो फर्स्ट ईयर के सभी बच्चों के लिए है और फ़र्स्ट सेमेस्टर के जो भी नए छात्र आए हैं उन सभी के लिए। जी हाँ, आज की इस वीडियो में हम ऐसे पोर्टल के बात बारे में बात करेंगे जहाँ पे आपको registration करना बहुत ज़रूरी है और बिना registration के आप का चलने वाला नहीं और यहाँ पे सारी चीज़ें आप एक ही पोर्टल पे पा सकते हैं। जी हाँ, आज हम बात करने वाले हैं urise portal के बारे में। I think आपने सुन भी रखा होगा, अगर जो भी छात्र अभी जुड़ चुके होंगे संस्था से या फिर जो भी नए जुड़ नए जुड़ रहे हैं उन सभी के लिए बताना चाहूँगा कि आप सभी को urise portal पर registration करना अनिवार्य होता है और वहीं से आपको एनरोलमेंट नंबर मिलता है और उसके बाद आगे की जो भी प्रक्रियाएँ होती है एग्जाम से रिलेटेड या फिर सारी चीज़ें आपका urise portal के द्वारा ही संपन्न कराया जाता है। तो आज की इस वीडियो में हम इसके registration के बारे में पूरा प्रोसेस बात देखेंगे और जानेंगे कि आपको क्या-क्या चीज़ें फिल करनी होंगी registration के टाइम और कैसे आप registration कर सकते हो नए बच्चों के लिए। और सभी नए छात्रों से, सभी दोस्तों से मैं ये कहना चाहूँगा कि इस वीडियो को अपने उन सभी दोस्तों तक ज़रूर पहुँचाएँ जो आप जिनको भी आप जानते हो, क्योंकि ये BTEUP digital education आपके लिए हर एक अपडेट प्रोवाइड करता है पॉलिटेक्निक डी फार्मा से रिलेटेड, छोटी से छोटी बड़ी से बड़ी। इसके अलावा आपके प्रिपरेशन को भी ध्यान में रखते हुए बहुत सारे वीडियोस कंटेंट आपको यहाँ पे मिलते रहते हैं टाइम टू टाइम। चलिए अब आगे बढ़ते हैं कि कैसे registration करेंगे। तो सबसे पहले urise portal पे जैसे ही आप आएँगे तो इस तरीके का इंटरफेस आपको दिखेगा यहाँ पे, जैसा कि आप देख पा रहे होंगे स्क्रीन पे। जी हाँ, यहाँ पे जैसे ही आप आएँगे, इनके जिन छात्रों हो सकता है कभी-कभार ना दिखे, तो मान लीजिए अगर नहीं दिखेगा तो यहाँ कॉर्नर में आप देख सकते हैं, ये दिख रहा होगा न्यू करके, New Students Registration. जी हाँ, तो आप रिफ्रेश करेंगे तो सामने भी फ्रंट में भी आ जाएगा और नहीं तो फिर आपको कॉर्नर में मिल जाएगा ऊपर। तो यहाँ पे रिफ्रेश कर रहे हैं थोड़ा सा, तो अभी रिफ्रेश चल रहा है। जी हाँ, ये देख सकते हैं आ गया यहाँ पे क्लिक here, ये आ गया click here for new student registration. तो सिंपली आपको इस लिंक पे करना है क्लिक। इस लिंक पे क्लिक करने के साथ ही आप एक नए पेज पे रिडायरेक्ट हो जाएँगे। जी हाँ, इस तरीके के पेज पे यहाँ पे आएगा डी स्टूडेंट्स registration का ये पेज। यहाँ पे आपको सबसे पहले सेलेक्ट ऑर्गेनाइजेशन में सेलेक्ट करना है। ध्यान रखें, अगर स्किल ट्रेनिंग का है आपका तो फिर आप स्किल ट्रेनिंग या आईटीआई कर रहे होंगे तो आपको आईटीआई सेलेक्ट करना है। बाकी हमारे पॉलिटेक्निक के जितने सारे दोस्त हैं उन सभी को पॉलिटेक्निक डिप्लोमा सेक्टर सेलेक्ट करना है, तो ये आप सेलेक्ट करेंगे। इसके बाद आपको जेई का, जेई कप का जो भी आप एंट्रेंस दिए होंगे वहाँ से जो आपको रोल नंबर मिला होगा वो रोल नंबर आपको यहाँ पे एंटर करना है और ये अपना डेट डेट ऑफ बर्थ यहाँ पे एंटर करना है। ये दो चीज़ें आपको एंटर करनी है। ध्यान दीजिए, रोल नंबर आपको मिला होगा।
ठीक है। और आपके एडमिट कार्ड में भी होगा, अगर भूल गए होंगे तो वहाँ से आप मिल जाएगा, रिजल्ट में मिल जाएगा। तो रोल नंबर और डेट ऑफ बर्थ इंटर करके आपको रजिस्ट्रेशन पे करना है क्लिक। फिलहाल यहाँ पे हमारे पास अभी कोई रोल नंबर अवेलेबल नहीं है, तो मैं ऐसे ही आपको बस बता दे रहा हूँ कि इस पे जैसे ही रजिस्टर पे आप क्लिक करेंगे तो क्या-क्या ऑप्शन आएगा, ये सब कुछ मैं यहाँ पे चर्चा में लाऊंगा। जैसे ही आप क्लिक करके आगे बढ़ोगे फिर आपके पिताजी का नाम पूछा जाएगा, माताजी का नाम, मतलब कुछ डिटेल्स आपके तो फिल रहेंगे, बाकी कई डिटेल्स आपको फिल करने पड़ेंगे। जैसे आपकी फीस कितनी लगी वो आपको फिल करना है, आपने फीस किस डेट में सबमिट की वो आपको फिल करना है, डेट आपको इंटर करना पड़ेगा। और ये सारी चीज़ें आप जब पेमेंट किए होंगे आपके पास कहीं ना कहीं रसीद होगी, इनकेस नहीं है तो आप अपने कॉलेज से पता कर सकते हैं। तो वो डेट आपको फिल करना है और कितना फीस लगा वो ट्रांजैक्शन नंबर वहाँ से आपको फिल करना है। अगर आप ऑनलाइन फीस पेमेंट किए होंगे तो आपको ट्रांजैक्शन आईडी मिली होगी, जनरेट हुआ होगा, वो आपको यहाँ पे इंटर करना है आगे। और फिर बेसिक डिटेल्स अपने फिल करने हैं और फिर आपको सबमिट करना है। सबमिट करने के साथ ही आपका रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। ईमेल आईडी आप एक डालेंगे, मोबाइल नंबर, मोबाइल नंबर पे ओटीपी आएगा, उसके बाद उसको वेरीफाई करके फिर सबमिट करेंगे। सबमिट करने के साथ ही आपका जो है रजिस्ट्रेशन हो जाएगा। आपके ईमेल आईडी और मोबाइल नंबर पर आपका यूज़र आईडी और पासवर्ड भेज दिया जाएगा। उस यूज़र आईडी और पासवर्ड के थ्रू फिर आपको रजिस्ट्रेशन, अब रजिस्ट्रेशन आप जब कर लिए होंगे तो फिर आपको सिंपली क्या करना है, यहाँ पे लॉगिन वाले पेज पे जाना होगा। जी हाँ, आपको लॉगिन वाला पेज कहाँ मिलेगा ये भी हम दिखा देते हैं। तो इसको आपको कर, क्लिक कट करना है और लॉगिन वाला पेज यहाँ पे आपको कॉर्नर में थोड़ा सा यहाँ से भी नहीं दिख रहा होगा, जी हाँ, यहाँ पे देख सकते हैं लॉगिन वाला पेज दिख रहा है। तो आपको दिखा दें, यहाँ पे जब लॉगिन वाले पेज पे आप जाएंगे तो आपको दो ऑप्शन मिलेगा, स्टूडेंट लॉगिन और एक एडमिन लॉगिन। तो आपको स्टूडेंट लॉगिन पे क्लिक करना है। यहाँ पे जाने के बाद आपको वही यूज़र आईडी जो आपका यूज़र नेम, ईमेल आईडी और उस पे गया है वो, और पासवर्ड जो गया है वो एंटर करके आपको लॉगिन हो जाना है। लॉगिन होने के बाद आपका पूरा डैशबोर्ड दिखेगा, जहाँ पे आपको अपनी सारी बेसिक डिटेल्स फिल करनी है। और हाँ, आधार नंबर आप पहले ही फिल कर चुके होंगे, जब रजिस्ट्रेशन के टाइम ही आधार नंबर फिल करना होगा। फिर लॉगिन करके आपको जो भी फोटो वगैरह जो भी अपडेट करना है सारा कुछ अपडेट कर लीजिए Urise Portal पे, और इस तरीके से आपका ये Urise Portal अपडेट हो जाएगा। फिर जो भी आपके एग्जामिनेशन से रिलेटेड शेड्यूल रहेंगे वो आपका Urise Portal पे आएगा। स्टडी मटेरियल भी आपको Urise Portal पे प्रोवाइड किया जाएगा। इसके अलावा स्कीम, मतलब सब कुछ आपको Urise Portal पे मिलने वाला है।
यहाँ तक कि आपकी अटेंडेंस कितनी है उसका भी डाटा यहाँ पे मिल जाएगा। तो बहुत ही बेहतर ये इस प्लेटफॉर्म पे तो रजिस्ट्रेशन करना अनिवार्य ही है, तो करना ही पड़ेगा। तो इसको इस तरीके से करना है। अगर कहीं पे भी किसी भी तरीके की दिक्कत या समस्या आ रही है तो आप ज़रूर कमेंट करके पूछें। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए अपना ख्याल रखिए दोस्तों। नमस्कार, बाय बाय।